अगर आपका मैथ, Physics, Chemistry और Biology के किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आपको उस क्वेश्चन का फोटो खींचकर उसको crop करके सेंड करना है। तुरंत video solution के साथ आपको आपका आंसर मिल जाएगा। और आप class 6 to 12th NEET, IIT, JEE mains और एडवांस की भी तैयारी कर सकते हैं। तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाइए और डाउटनट के इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। डाउट हो तो डाउटनट करो। आप 8400 400 400 इस नंबर पर भी आप अपने क्वेश्चन का फोटो crop करके सेंड कर सकते हैं। वहां पर भी आपको आपके क्वेश्चन का आंसर video solution के साथ मिल जाएगा।
हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 10 मैथमेटिक्स और यह आपके गणित का पेपर है, 2020 की एग्जाम्स के लिए बनाया गया है। इस वीडियो में और इस पेपर में मैं आपको ऑल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं जो आपके 2020 की परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो ऑल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको ये तैयार करने हैं एग्जाम से पहले। बट इससे पहले आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और यदि आपको गणित कक्षा 10 गणित का Complete Course चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक एक प्लेलिस्ट दी गई है, उस प्लेलिस्ट से आप पूरा कोर्स मैथमेटिक्स का देख सकते हैं, जिसमें आपको ऑल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं 2020 की एग्जाम के लिए। वो सारे वीडियोज़ आप देख सकते हैं। और अभी तक यदि आपने हमारे Telegram group को ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram group को भी ज्वाइन कर लें। वहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल जितने भी पीडीएफ हैं, जितने भी नोट्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, वो वहाँ पर आपको सेंड किए जाते हैं, तो वो आप देख सकते हैं। तो जो पेपर है 2020 की एग्जाम के लिए बनाया गया है, उसका जो पहला सेक्शन है आपके भाग ए, उसमें आपके शॉर्ट क्वेश्चन हैं जो आपके एक एक अंक के पूछे जाते हैं, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है कि सूत्र एकाधिकेन पूर्वेण द्वारा 85 का वर्ग ज्ञात कीजिए, यानी 85 का आपको स्क्वायर ज्ञात करना है सूत्र एकाधिकेन पूर्वेण द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा प्रश्न है हमारा सूत्र शून्य साम्य समुच्चय द्वारा समीकरण है थ्री कोष्टक x minus two equal five कोष्टक एक्स माइनस टू का हल ज्ञात करना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये दोनों क्वेश्चन आपके क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 ये आपके दोनों वैदिक गणित के हैं, यानी जो पहला चैप्टर आपके गणित का उस चैप्टर के हैं और दोनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरा प्रश्न है आपका एच सी एफ दे रखा है आपको 306 और 657, इन दोनों संख्याओं को एच सी एफ दे रखा है आपको 9 और इन दोनों संख्याओं का एल सी एम ज्ञात करना है, यानी लेसअप ज्ञात करना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपके रियल नंबर का है, जो चैप्टर 2 है आपके वास्तविक संख्या, उस अध्याय का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 4 है आपके चित्र के अनुसार अक्ष का मान ज्ञात कीजिए। ये जो डायग्राम दे रखा है इसमें आपको अक्ष का मान ज्ञात करना है। जो ए बी साइड है वो यहाँ पर है अक्ष और ए सी साइड आपके पास नहीं है, यहाँ पर 30 डिग्री का कोण बन रहा है, जो उनियन कोण बोलते हैं, उनतास कोण बोलते हैं, और बी सी है वो आपके है छः अंडर रूट तीन मीटर। तो आपको अक्ष की वैल्यू फाइंड करनी है, यानी अक्ष का मान ज्ञात करना है। उसके बाद में ये आपके क्वेश्चन है। चौथा जो क्वेश्चन है वो आपके है आठ के चैप्टर से है, ऊंचाई और दूरी, यानी हाइट और डिस्टेंस वाला जो चैप्टर है आपके ट्रिग्नोमेट्री का, उस चैप्टर के है। उसके बाद में पांचवा क्वेश्चन है आपके मान ज्ञात कीजिए। ये आपके सात पॉइंट दो का जो चैप्टर है आपके, उस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साइन पैंतीस डिग्री अपॉन कोस पचपन डिग्री का होल स्क्वायर है, प्लस कोस पचपन डिग्री अपॉन साइन पैंतीस डिग्री का होल स्क्वायर है, माइनस टू कोस साठ डिग्री है। ओके, और अगला क्वेश्चन है आपके छह का त्रिभुज में केंद्रक माध्यिका को किस अनुपात में शीर्ष की ओर विभाजित करता है। यह आपके दस का चैप्टर है, जो लोकस बिंदु पथ वाला जो चैप्टर आपके, उस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर सभी बच्चों को कमेंट बॉक्स में बताना है। उसके बाद में सातवां प्रश्न है, एक वृत्त की दो जीवाएं ए बी और सी डी हैं जो परस्पर समांतर और बराबर हैं। यदि प्रत्येक की लंबाई आठ सेंटीमीटर हो और वृत्त की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर हो तो उनके बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद में आठवां प्रश्न आपके प्रायिकता का, एक सिक्के को एक बार उछाला जाता है, पट आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। यानी एक कॉइन से सिक्का है, उसकी एक उछाल यानी उसको एक बार फेंका जाता है, उछाला जाता है, तो उसके पट आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। और अगला क्वेश्चन है आपके नौ का, जो आपके रोड सेफ्टी एजुकेशन का है, सड़क सुरक्षा का है, कि यदि आप पहली, दूसरी और तीसरी, चौथी सिग्नल लाइट को क्रम से तीन, नौ, पंद्रह, इक्कीस सेकंड में पार करते हैं तो उनहत्तर सेकंड में कौन सी सिग्नल लाइट पार कर चुके होंगे। ये क्वेश्चन भी आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और दसवां प्रश्न है आपके, सड़क पर सुरक्षा की दृष्टि से सिग्नल पोस्ट बनाए गए हैं तथा दो सिग्नल पोस्टों के बीच की दूरी पचास मीटर है। एक व्यक्ति किसी स्थान से चलता है और पहले सिग्नल पोस्ट को चालीस मीटर पार करता है, तब ज्ञात कीजिए कि पाँच किलोमीटर चालीस मीटर चलने पर वह व्यक्ति कौन सा सिग्नल पोस्ट पार कर लेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको बताना है। और ये आपका जो सेक्शन ए है उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दें। अब हम जो पार्ट बी आता है आपके सेक्शन बी, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम देखेंगे। तो दूसरा जो सेक्शन है आपके भाग बी, इसमें आपके दो या तीन नंबर वाले क्वेश्चन हैं, तो आप देख सकते हैं। उसके बाद में जो ग्यारहवां क्वेश्चन है आपके, सूत्र परावर्त्य आधारित विधि से भाग ज्ञात कीजिए। तो भाग का क्वेश्चन इस बार कंफर्म है, तो ये आ सकता है आपके सूत्र परावर्त्य आधारित विधि से भाग ज्ञात करना। ग्यारह सौ चौवन है और इसको डिवाइड करना है आपको एक सौ तीन से डिवाइड करना है, सूत्र परावर्त्य आधारित विधि से। और ये आपके वैदिक गणित का है। उसके बाद में बारहवां प्रश्न है आपके, सिद्ध कीजिए कि अंडररूट दो एक अपरिमेय संख्या है। ये आपका जो दूसरा चैप्टर है वास्तविक संख्या, उसका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आप जरूर तैयार करें। उसके बाद में तेरहवां प्रश्न है, कोई बर्तन एक खोखले अर्धगोले के आकार का है, अर्धगोले की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, इस बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए।
तो ये आपके 16 का जो चैप्टर है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, उस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और 14 वाला एक वृत्ताकार घास के मैदान की त्रिज्या 35 मीटर है, इसके चारों ओर 7 मीटर चौड़ा मार्ग बना हुआ है, मार्ग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी एक वृत्ताकार घास का मैदान है, उसकी त्रिज्या है, उसकी रेडियस है 35 मीटर और उसके चारों ओर 7 मीटर चौड़ा मार्ग बना हुआ, रास्ता बना हुआ, इस रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ये आपके 15 का जो चैप्टर है वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल, उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और 15 वाला क्वेश्चन है आपके कि चित्र में दिया गया वृत्त पाई चार्ट मई जून 2013 के अनुसार दौरान वाहनों का केंद्रीय सरकार द्वारा चलाए गए अभियान में कटे हुए चालानों की संख्या को डिग्री में दर्शाता है। इसे ध्यानपूर्वक पढ़िए और निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इससे पाई चार्ट को पढ़ना है और इसमें जो क्वेश्चन पूछे हैं आपसे उन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। जिसमें पहला क्वेश्चन क्या पूछे आपसे कि यदि कुल वाहन बहत्तर लाख हैं तो मध्य प्रदेश में कटे चालानों की संख्या राजस्थान में कटे चालानों की संख्या से कितनी ज़्यादा है। और दूसरा है हरियाणा में कटे चालानों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। और उसके बाद में जो सेक्शन सी है, भाग से है, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके 2020 के एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो 16 वाला प्रश्न है, निम्न द्विघात बहुपद के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्य को तथा गुणांकों के बीच संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। तो एक्स स्क्वायर प्लस कोष्टक अंडरूट तीन प्लस एक और कोष्टक बारह एक्स और प्लस अंडरूट तीन, तो इसके शून्य ज्ञात करने, इसके जीरोज फाइंड करने आपको। 17 वाला है, तीन संख्याएं समांतर श्रेणी में है, यदि उनका योग है माइनस तीन और गुणनफल है आठ, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। और ये आपके समांतर श्रेणी जो अरिथमेटिक वाला जो चैप्टर आपके पाँच का, उस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अठारह वाला है, एक समतल जमीन पर खड़ी मीनार की छाया उस स्थिति में 40 मीटर ज़्यादा लंबी हो जाती है, जबकि सूर्य का उनचास कोण 60 डिग्री से घटकर 30 डिग्री हो जाता है। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। उन्नीस वाला एक चतुर्भुज ए बी सी डी के शीर्ष वृत्त पर इस प्रकार स्थित है, ए बी बराबर सी डी, यानी ए बी और सी डी ये दोनों बराबर हैं। तो सिद्ध कीजिए कि ए सी है वो किसके बराबर आए, बी डी के बराबर आए। बीस वाला प्रश्न है आपके, सिद्ध कीजिए कि दो प्रतिच्छेदी रेखाओं से समदूरस्थ बिंदु का बिंदु पथ उन रेखाओं से बने कोणों की समद्विभाजकों का युग्म होता है। और 21 वाला है, आकृति में कोण ए डी सी का मान है 130 डिग्री और जीवा बी सी है वो जीवा बी ई के बराबर है, तो कोण सी बी आपको ज्ञात करना है। इस चित्र को आप देख सकते हैं, इस चित्र में आपको कोण सी बी ई ज्ञात करना है। ये क्वेश्चन भी आपके इंपॉर्टेंट है। और 22 वाला क्वेश्चन है, एक त्रिभुज के परिगत वृत्त की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं क्रम से पाँच, बारह, तेरह सेंटीमीटर की है और बताइए कि त्रिभुज का परिकेंद्र तेरह सेंटीमीटर वाली भुजा पर ही क्यों स्थित है। तेईस वाला है, वृत्त के चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण पचास डिग्री है। यदि चाप की लंबाई पाँच पाई है तो चाप द्वारा बने लघु त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चौबीस वाला एक गांव की जनसंख्या है चार हजार, जिसको प्रतिदिन प्रति व्यक्ति एक सौ पचास लीटर पानी की आवश्यकता है। इस गांव में बीस मीटर गुणा पंद्रह मीटर गुणा छः मीटर माप वाली एक टंकी बनी हुई है और इस टंकी का पानी वहां कितने दिन के लिए पर्याप्त होगा। पच्चीस वाला है, किसी स्कूल की कक्षा टेंथ में चालीस विद्यार्थी हैं, जिनमें से पच्चीस गर्ल्स हैं और पंद्रह बॉयज़ हैं। कक्षा अध्यापिका को एक विद्यार्थी कक्षा प्रतिनिधि के रूप में चुनना है। वहाँ प्रत्येक विद्यार्थी का नाम एक अलग कार्ड पर लिखती है, जबकि कार्ड एक जैसे हैं। फिर वह इन कार्डों को एक थैले में डालकर अच्छी तरह से हिला देती है। इसके बाद वह थैले में से एक कार्ड निकालती है। इसकी प्रायिकता क्या है कि कार्ड पर लिखा हुआ नाम एक लड़की का होगा या फिर एक लड़के का होगा। तो ये प्रायिकता क्वेश्चन है आपके। उसके बाद में है जो आपके सेक्शन डी यानी जो भाग द है, उसका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें जो छब्बीसवां क्वेश्चन दिया गया आपके असमीका है तीन एक्स माइनस टू वाई और वाई माइनस आठ का आलेखीय विधि से हल ज्ञात कीजिए। तो असमिका का क्वेश्चन है, इसके अथवा में आपको ग्राफ का क्वेश्चन भी मिलेगा। ओके, और सत्ताईस वाला है निम्न सर्वसमिका को सिद्ध कीजिए। तो ये आपके छह नंबर में आता है, cos square theta plus cos square theta cot square theta बराबर कोट स्क्वायर थीटा। और बी वाला भी आप इसमें कर सकते हैं। और अथवा में जो क्वेश्चन दिए गए हैं आपको दो दिए गए हैं, ये भी आपके तीन तीन नंबर के यानी छः नंबर का क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को भी आप अच्छे से कर सकते हैं। और अट्ठाईस वाला क्वेश्चन है, यदि त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदु दे रखे हैं, उन त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। यह भी छह नंबर में आता है आपके कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो निर्देशांक ज्यामिति का चैप्टर आपके। और उनतीस का किसी समबाहु त्रिभुज एबीसी की भुजा बीसी पर एक बिंदु डी इस प्रकार स्थित है, बीडी का मान एक बटा तीन बीसी, तो सिद्ध कीजिए नाइन ए डी स्क्वायर बराबर सात ए बी स्क्वायर। और अथवा में जो क्वेश्चन दिया गया है, यदि एक समलंब चतुर्भुज की असमांतर भुजाएं बराबर हो तो सिद्ध कीजिए कि वह एक चक्रीय चतुर्भुज होगा। और तीस वाला एक निम्न बारंबारता बटन का माध्यिक दे रखा आपको अट्ठाईस पॉइंट पाँच, एक्स और वाई का मान ज्ञात कीजिए। तो यह आपके बहुलक वाला जो मध्य मध्यिका वाला जो चैप्टर है, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, उस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम से पहले तैयार करने हैं। और इस पेपर का लिंक यदि पीडीएफ लिंक यदि आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर पीडीएफ लिंक दिया गया है, उसको डाउनलोड कीजिए और अच्छे से इन क्वेश्चंस को आप तैयार कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much.